अस्सलाम वालेकुम dear student, welcome to art class. बच्चों, आज हम कटिंग और पेस्टिंग का काम करने वाले हैं। उसके लिए आज हम बनाएंगे एक गुलदस्ता, जिसमें आपको ड्रॉ भी करना है, कटिंग भी करनी है और पेस्टिंग भी करनी है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप अपनी पसंद के कोई भी कलर पेजेस लें, जो फ्लावर के कलर होते हैं, जैसे रेड, पिंक, येलो। उसके बाद उसको कलर पेजेस जो हैं, जैसे आपने जो भी कलर अपनी पसंद से लिया है उसके इस तरह से पीसीस बना लें। स्क्वायर शेप में इस तरह से उसके पीसीस बना लें। पीसीस बनाने के बाद आप उसके ऊपर पेंसिल से एक लीफ ड्रॉ करेंगे। लीफ कैसे? इस तरह से पेंसिल से ड्रॉ करेंगे। पेंसिल से ड्रॉ करने के बाद उसे सीज़र से कट कर लेंगे। इस शेप में हम उसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद ये एक फ्लावर की तरह से बन जाएगा। ये देखें, इस तरह से हमने बहुत सारे कट करके रखे हैं। ये देखें, जो कलर पेजेस आपको अच्छे लगते हैं उसमें से आप इस तरह से ये कट करके आप उसको इकट्ठा कर लें। अब एक वाइट पेज पे आपको गुलदस्ता यहाँ पे ड्रॉ करना है। इस तरह से बहुत हल्की सी पेंसिल के साथ आप निशान बनाएंगे। निशान बनाने के बाद उसको इस तरह से गुलदस्ते के जैसी शेप दे दें। ओके स्टूडेंट, इस तरह से आप एक गुलदस्ता बना लें और गुलदस्ता बनाने के बाद उसको ब्लैक कलर से आउटलाइन कर दें। इस तरह से आप आउटलाइन करें और आउटलाइन करने के बाद हम एक ग्रीन कलर लेंगे और ग्रीन कलर से उसकी इस तरह से बना लेंगे। ये हमने ग्रीन कलर से ऐसे बनाई है, आप ब्राउन से भी बना सकते हैं। इस तरह से आप छोटी फिर बड़ी साइज़ के हिसाब से आप इस तरह बना लें। ओके स्टूडेंट, इस तरह से ये इसको हमने कलर कर लिया है स्टिक्स को। अब हम क्या करेंगे कि इनके टॉप पे आपको थोड़ा सा ग्लू लगाना है। ग्लू यहाँ लगाने के बाद हमने एक फ्लावर लेके यहाँ पे इसको फ्लावर को पेस्ट कर दिया। इसी तरह से दूसरी साइड पे हम ग्लू लगाएंगे और ग्लू लगाने के बाद इसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। फिर इस साइड से ग्लू लगाएंगे। ग्लू लगाने के बाद हमें क्या करना है कि अच्छे अच्छे से प्यारे प्यारे से कलर के आपने जो फ्लावर बना के रखे हैं उनको आप पेस्ट कर दें। ओके स्टूडेंट, ये हमने इस तरह से पेस्ट कर दिया है। अब आपको क्या करना है कि हमने यहाँ पे एक हाफ फ्लावर जो है वो कट करके रखा है इस शेप में। अब हम इसको कलर, कलर पेज से कट करके अब हम इसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे हमने इसको पेस्ट कर दिया। इसी तरह से आप मुख्तलिफ़ तरीके के और डिफरेंट कलर पेजेस से आप कट करके इस पर पेस्ट करें। आप चाहें तो इसको फ्रेम करके आप अपने रूम में भी लगा सकते हैं। ओके स्टूडेंट, इसी तरह से आपको ये कंप्लीट करके डिफरेंट शेप्स में आप फ्लावर कट करें और डिफरेंट कलर्स के जो हैं गुलदस्ते हमें बना के दिखाएं, वैस बनाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई पिक्चर के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।